हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel one exam study platform पे। मैं दीर्घा फिर से स्वागत करती हूँ आप सभी का। तो दोस्तों, हम लोग जो है यहाँ पर देखने वाले हैं KVS PRT के लिए कुछ इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी आधारित प्रश्न जो कि आपके लगभग पेपर के अंदर पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं अपनी क्लास को। और जो भी साथी चैनल पर पहली बार आए हैं, सभी लोग क्लास को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाली बेल को प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो भी क्लासेस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। देखिए, अगर हम लोग क्लास की बात करते हैं तो ये जो आपकी ईवीएस की क्लास होती है डेली इलेवन ए पे होती है, तो आप लोग यूट्यूब पर नोटिफिकेशन का वेट मत किया करिए, ऐसे ही आप लोग आ जाया करिए। डेली आपकी क्लास चलती है ग्यारह बजे। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास को। और यहाँ पर हम लोग पहला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है, गुड़ी पड़वा किस राज्य का त्यौहार है? विकल्प दिए गए हैं, गुजरात है, राजस्थान है, महाराष्ट्र है या फिर केरल है। सभी लोग आंसर करके बताएंगे कि आपका जो गुड़ी पड़वा फेस्टिवल है यह किस राज्य का फेस्टिवल है। तो गुड़ी पड़वा कहाँ का है? ये है आपका महाराष्ट्र का। कहाँ का है? महाराष्ट्र का। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को क्योंकि बहुत ज़रूरी है। अगर पूछता है गुजरात का, गुजरात के अंदर कौन सा नृत्य किया जाता है, तो गुजरात के अंदर किया जाता है गरबा। कौन सा? गरबा। गरबा के अलावा यहाँ पर डांडिया वगैरह भी होती हैं, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। मान लीजिए अगर पूछेगा तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। राजस्थान के बारे में अगर पूछता है तो राजस्थान के अंदर आपको दो चीज़ें याद रखनी है। कौन कौन सी? एक तो राजस्थान के अगर हम लोग नृत्य की बात करते हैं तो यहाँ पर नृत्य कौन सा देखने को मिलेगा, जो कि मिलेगा आपको घूमर नृत्य देखने को, ठीक है। दूसरा क्या याद रखना है कि यहीं राजस्थान के अंदर जो आपका पाली डिस्ट्रिक्ट है उसमें आपकी एक जनजाति निवास करती है। कौन सी जनजाति? जो कि है कालबेलिया। और ये जनजाति है आपके सांपों को पालने वाली, जो कि सबसे ज़्यादा सांप पालती है। आपका एनसीईआरटी के अंदर जो है इसके बारे में बताया भी गया है, तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में। केरल के अंदर आपको टैपियोका याद रखना है, लिख लीजिए टैपियोका। टैपियोका क्या है? एक प्रकार का जड़ भी है, एक प्रकार का फल भी है, तो दोनों में इसका प्रयोग किया जा सकता है। अगर इसके हम लोग और नाम की बात करते हैं तो इसे कप्पा कहा जाता है। कप्पा के अलावा जो है इसे कसावा भी कहते हैं, तो इसको भी ध्यान रखिएगा, बहुत ज़रूरी है प्रश्न, क्योंकि आप लोगों ने देखा कि आपका जो KVS का पेपर है इसके अंदर एनसीईआरटी पूछ रहा है, तो फोकस ज़्यादा करिए एनसीईआरटी को पढ़ने के ऊपर। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है ग्रामीण क्षेत्रों में गाय के गोबर से झोपड़ी की दीवारें और फर्श को लीपा जाता है, उन्हें किस लिए लीपा जाता है? खुरदुरा बनाकर घर्षण बढ़ाने के लिए, फर्श को प्राकृतिक रंग देने के लिए, चिकना और साफ बनाने के लिए या फिर कीटों को दूर रखने के लिए। बताएंगे सभी लोग कि आपके जो ग्रामीण इलाके होते हैं वहाँ पर जो है गोबर और जो वहाँ पर जो मिट्टी होती है उसको सान करके उन्हें दीवारों को लीपा जाता है, किस लिए लीपा जाता है?
तो यहाँ पर देखिए, घर्षण बढ़ाने से तो कोई मतलब ही नहीं होगा। क्या मतलब है घर्षण का? फर्श को प्राकृतिक रंग देने के लिए। एक हद तक देखा जाए तो कुछ ठीक भी है, क्योंकि गोबर जो होता है, जैसे कि वहाँ पर जब फेस्टिवल वगैरह आते हैं तो आप लोग देखते होंगे गोबर में गेरू मिला करके गाँवों में लीपा जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो है नेचुरल कलर दिया जाता है ज़मीन को, तो अच्छा लगता है देखने में। नेक्स्ट कह रहा है चिकना और साफ बनाने के लिए, तो ये भी कुछ हद तक ठीक है, लेकिन एनसीईआरटी के अंदर ऐसा नहीं बताया गया है। बताया क्या गया है? कीटों को दूर रखने के लिए। ये जो है आपका एक इंसुलेटर के रूप में कार्य करता है। क्यों कार्य करता है? क्योंकि यहाँ पर जो आपकी मिट्टी की दीवारें होती हैं, अगर वो ऐसे ही रहेंगी तो उसके अंदर जो आपके छोटे-छोटे कीट वगैरह होते हैं, ये इसको भुरभुरा बना देते हैं, जिस वजह से गाय के गोबर और जो मिट्टी होती है इसको एक में सान करके तब दीवारों को वहाँ पर लीप दिया जाता है, तो ये काफ़ी दिनों तक जो है सेफ रहती हैं। चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। कह रहा है कि भैंस की पीठ पर अक्सर बगुला पक्षी बैठा दिखाई देता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बगुला क्या कार्य करता है? कह रहा है कि घास में पाए जाने वाले कीट खाता है, उड़ने के बाद थोड़ा आराम करना पसंद करता है, या फिर भैंस की पीठ पर परजीवी कीट खाता है। चौथा कह रहा है कि भैंस की पीठ पर बैठकर गाना पसंद करता है। अब बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या बनेगा। देखिए आप लोग जो है साइंस को भी बहुत ही अच्छे से पढ़ लीजिएगा। कौन सी क्लास तक साइंस की, यानी कि फोर्थ से लेकर के आप लोग एट्थ तक की साइंस को बहुत ही अच्छे से पढ़ लीजिएगा, एक एक टॉपिक पढ़ लीजिएगा और उसके अंदर जो भी छोटे-छोटे आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए उनको भी अच्छे से पढ़ लीजिएगा, जिनका भी अभी एग्ज़ाम नहीं हुआ है, क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर जो बीच-बीच में आपको कुछ टॉपिक्स दिए गए हैं उनके अंदर से जो है उठा उठा के प्रश्न पूछ रहा है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आपको डीपली चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, ऐसे काम नहीं चलेगा ऊपर ऊपर से। आइए अपने प्रश्न के ऊपर देखिए, यहाँ पर किसकी बात कर रहा था, जो भैंस होती है उसके पीठ पे जो बगुला पक्षी बैठता है, ये क्यों बैठता है? तो ये बैठता है जो भैंस के ऊपर परजीवी कीट होते हैं उनको खाने का कार्य करता है। देखिए इससे क्या होता है, भैंस को कोई नुकसान नहीं होता है, भैंस को फ़ायदा हो जाता, यहाँ पर जो बगुला होता है उसको फ़ायदा हो जाता है और भैंस को कोई नुकसान भी नहीं होता है। तो इस प्रकार का जो जीवन यापन करते हैं दोनों लोग आपस में, तो ये क्या कहलाता है? तो ये एक तरह से सहजीवी का संबंध दर्शाता है, क्योंकि एक को फ़ायदा हो जाता है और दूसरे को नुकसान भी नहीं होता है। तो इन चीज़ों को याद रखिएगा। अगर प्रश्न पूछेगा तो हो सकता है जो जैसे कि अगर किसी जैसे दोनों लोगों को अगर फ़ायदा मिलता है और एक को फ़ायदा मिलता है एक को नुकसान हो जाता है, इस तरह के जो आपके संबंध दर्शाए जाते हैं इन सभी को पढ़ लीजिएगा बहुत अच्छे से।
चलिए अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। उस महिला वेट लिफ्टर का नाम क्या है जिसने अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिताओं में उनतीस मेडल जीते हैं? विकल्प दिए गए हैं सुनीता विलियम्स, कर्णम मल्लेश्वरी, वहीदा प्रिज्म या फिर बछेंद्री पाल। सभी लोग आंसर करके बताएँगे कि ऐसी कौन सी महिला वेट लिफ्टर है जिन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे 29 मेडल्स जीते हैं। और आपको ये भी बताना है कि ये रहने वाली जो है कहाँ की हैं। तो सभी लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताइए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या बनेगा। और एक बार जो है आप लोग क्लास को लाइक कर दीजिए और सेशन को भी लोगों तक शेयर कर दीजिए, जो नहीं आए उनको जल्दी से बुला लीजिए क्लास में। तो यहाँ पर देखिए आंसर क्या बनेगा? सुनीता विलियम्स नहीं बनेगा, बनेगा क्या? कर्णम मल्लेश्वरी। क्या बनेगा? कर्णम मल्लेश्वरी। वहीदा प्रिज्म की अगर हम लोग बात करते हैं तो वहीदा प्रिज्म जो थी ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? तो ये बिलोंग करती हैं जम्मू कश्मीर से। कहाँ से? जम्मू कश्मीर से। और पेशे से ये इंडियन नेवी के अंदर जो है डॉक्टर के पद पर कार्यरत थी। और ये एक ऐसी महिला थी जिन्होंने परेड की कमान संभाली थी। पूछता है एक परेड के अंदर कमांड कितनी होती हैं, तो इसके अंदर छत्तीस कमांड होती हैं, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या पांचवा देखिए क्या कह रहा है, यदि कोई व्यक्ति मुंबई यानी कि महाराष्ट्र से चंडीगढ़ जो कि भारत का केंद्र शासित प्रदेश है तक सबसे छोटे रेल मार्ग से होकर रेलगाड़ी द्वारा यात्रा करता है तो कौन से राज्य से उसे गुजरना नहीं होगा? विकल्प दिए गए हैं पंजाब, राजस्थान, हरियाणा या फिर गुजरात। सभी लोग आंसर करके बताएँगे। जल्दी से आंसर कर दीजिए सभी लोग, इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा? तो देखिए यहाँ पर किसकी बात हो रही है? मुंबई से चंडीगढ़ की। गुजरात से गुजरेगा, सही है। हरियाणा से, राजस्थान से, लेकिन पंजाब से नहीं गुजरेगा। क्यों नहीं गुजरेगा? क्योंकि उसे पहुँचना ही चंडीगढ़ है। कहाँ पे? चंडीगढ़। तो पंजाब पहुँच ही जाएगा वो। तो आंसर क्या बनेगा? ए वाला बनेगा। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या छठा क्या कह रहा है? बिहार राज्य के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन की प्रक्रिया शुरू करने का सर्वोत्तम समय कौन सा होता है? विकल्प दिए गए हैं जनवरी से मार्च, अप्रैल से सितंबर, मार्च से जून, अक्टूबर से दिसंबर। एक चीज़ आपको और बता देते हैं, देखिए जो लोग भी ये सोच रहे हैं कि ये क्वेश्चन करवाए गए हैं, ये पेपर में आएँगे भी या नहीं आएँगे, तो बिल्कुल इस चीज़ की हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपके यही प्रश्न पेपर के अंदर आएँगे। जैसे कि मैंने आपको 21 फरवरी का जो एनालिसिस मैंने कराया था आपको, उसके अंदर टोटल एनसीईआरटी आपकी पूछी गई थी, एक भी क्वेश्चन आपका एनसीईआरटी से बाहर का नहीं था।
तो अब आप लोग इस चीज़ से उम्मीद रख सकते हैं कि आपका एनसीईआरटी सबसे ज़्यादा पूछी जा रही है। और यहाँ पर अगर हम लोग 22 तारीख के पेपर की बात करते हैं तो इसके अंदर जो है आपका सत्रिया नृत्य पूछा गया था। आप बताइए आप लोग, क्या मैंने आप लोगों को सत्रिया नृत्य के बारे में नहीं बताया? कईयों बार रिवीजन करवा दिया होगा, इसके बारे में पूछा गया था आपसे, काफ़ी सारी चीज़ें पूछी गई थी। अगर आप लोग देखेंगे पेपर एनालिसिस तो बहुत ज़्यादा हो जाता है। अब ये है कि कोई उतना इंटरेस्ट नहीं लेता है तो इस वजह से एनालिसिस नहीं करवाया जाता है, या तो आप लोग उतना इंटरेस्ट लीजिए चीज़ों को देखने के लिए, तब तो ठीक लगता है। तो यहाँ पर देखिए, आइए अपने प्रश्न के ऊपर, आंसर यहाँ पर क्या बनेगा, तो ये बन जाएगा आपका अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, प्रश्न संख्या सातवां कि गांव में यह देखना साधारण है कि महिलाएं अनाज में से भूसी कैसे निकालती हैं, इस विधि को कहा जाता है निष्पादन यानी कि फटकना, थ्रेसिंग, हाथ से चुनना या फिर छानना। सभी लोग आंसर करके बताएंगे इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा। तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा आपका वो बन जाएगा निष्पादन यानी कि फटकना। आप लोग देखते होंगे मम्मी लोगों को क्या करती हैं, सूप में लेकर के जो है चीज़ों को फटकती हैं, कुछ इस तरह से होता है, आगे से चौड़ा, इसी में अनाज भर लेती हैं और फिर उसको फटका जाता है। तो इसमें क्या होता है, जो आपका अनाज होता है वो पीछे की तरफ रह जाता है, लेकिन जो भूसी के कण होते हैं ये सभी जो है बाहर आ जाते हैं। तो यही विधि जो है आपकी फटकना कहलाती है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, प्रश्न संख्या आठवां देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। कॉलम वन और इधर कॉलम टू दे रखा है। एक तरफ आपको यहाँ पर जीव दे रखे गए हैं, दूसरे तरफ उनके वर्ग दे रखे गए हैं। अब जल्दी से आप लोग मिला करके बता दीजिए कि कौन सा वर्ग आपका एकदम सही मैच होगा। सभी लोगों का आंसर आना चाहिए, जल्दी से बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा। अब देखिए यहाँ पर किसकी बात कर रहा है। जैसे कि अगर आप लोगों को नहीं आता है कोई चीज़, मान लीजिए पेपर के अंदर कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको चारों विकल्प नहीं पता होते हैं, अगर उनमें से आप एक भी विकल्प आपको पता होता है तो भी आप लोग आंसर को टिक कर सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर कैसे आपको टिक करना है, अब ये देख लीजिए। जैसे कि यहाँ पर पक्षी दे रहा है, पक्षी कौन है? पक्षी है आपका उल्लू। चौथा वाला देख लीजिए कहाँ पर है, बी में चौथा कहाँ पर दिया गया है, पहला वाला दिया गया है और पांचवा वाला दिया गया है, यानी कि दो ऑप्शन हमारे हट गए। फिर क्या देखना है आपको, स्तनधारी। स्तनधारी कौन है हमारा, ये है चमगादड़। अब आइए डी वाले विकल्प पे, डी का तीसरा हो जाएगा, डी का तीसरा यानी कि पहला और ये सेम सेम मिल गया।
अब क्या करना है? सरीसृप पूछा है आपसे, सरीसृप कौन होगा? ये हो जाएगा आपका कछुआ, यानी कि सी का पहला हो जाएगा। अब सी का पहला कहाँ दिया गया है? तो ये देखिए लास्ट वाले ऑप्शन में ही आपका बिल्कुल करेक्ट दिया गया है। तो आंसर जो है इस तरह से भी निकाला जा सकता है, ठीक है। अगर आपको कोई नहीं पता होता है, अगर आपको एक भी विकल्प पता होता है, अगर उससे निकल आ रहा आंसर तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा कोशिश किया करिए कि ऑप्शन एलिमिनेट करने की। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या नवा देखिए क्या कह रहा है। चांगपा आदिवासी लोग हैं जो पर्वतों पर रहते हैं। यह बड़े तिकोनी आकृति के टेंटों का उपयोग रहने के लिए करते हैं, जो उन्हें अत्यधिक ठंड से बचाते हैं। इन टेंटों का डिज़ाइन जो है वो कितना वर्ष पुराना है? अत्यंत अत्याधुनिक है, एक हज़ार वर्ष से भी पुराना है, लगभग सौ वर्ष पुराना है, या फिर लगभग आठ सौ वर्ष पुराना है। जिसने भी एनसीईआरटी पढ़ी होगी अच्छे से वो इस प्रश्न का आंसर करके ज़रूर बताएगा। बताएंगे इस प्रश्न का सही उत्तर क्या बनेगा। सभी लोगों का कमेंट आना चाहिए एक तरफ से। तो देखिए इसका आंसर क्या बनेगा। ये जो टेंट है ये हैं आपके एक हज़ार वर्ष से भी अधिक पुराने। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। प्रश्न संख्या दसवां देखिए क्या कह रहा है। रेत के टीले कहाँ पर पाए जाते हैं? अफगानिस्तान इंग्लैंड में, अबू धाबी अफगानिस्तान में, उज्बेकिस्तान बांग्लादेश में, या फिर बर्लिन और पाकिस्तान में। सभी लोग आंसर करके बताएंगे, हम आपको पढ़ा भी चुके हैं, तो जल्दी से बता दीजिए इस प्रश्न का सही उत्तर क्या बनेगा। आंसर क्या बनेगा इसका? अबू धाबी और अफगानिस्तान में जो है रेत के टीले सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से कौन से जानवर का आगे का दांत उनकी पूरी जिंदगी बढ़ता रहता है? विकल्प दिए गए हैं गाय, चूहा, छछूंदर या फिर हाथी। बताएंगे सभी लोग इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। अब कुछ लोगों को इस क्वेश्चन के अंदर डाउट भी होगा। क्या डाउट होगा? देखिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो यहाँ पर चूहा लगा लेंगे आप लोग, ठीक है। क्या लगाएंगे? चूहा लगा लेंगे। मान लीजिए अगर विकल्प में वहाँ पर चूहा ना दिया गया हो, फिर आप लोग क्या ढूंढेंगे? तो वहाँ पर आपको ढूंढना है गिलहरी। अब एक चीज़ आपको और बता देते हैं, जो आपका सीटेट का पेपर हुआ था उसके अंदर जो है आपका एनसीईआरटी में गिलहरी दिया गया है, चूहा नहीं दिया गया है। और ये भी बिल्कुल सही आंसर है। अगर ये पूछता है तो वहाँ पर गिलहरी भी सही होगा। हालाँकि चूहा जो होता है, इसका जो आप लोग यहाँ पे ग्रास नली जो देखते हैं, ये इसलिए चीज़ों को कुतरता रहता है ताकि इसकी जो ग्रास नली से उसके बाद जो यहाँ पे जबड़े होते हैं चूहे के, अगर ये चीज़ों को कुतरेगा नहीं तो ये एक में ही लॉक हो जाएँगे, जिससे क्या होगा, चूहे की मृत्यु हो जाएगी। तो इसका रीज़न ये बनता है। लेकिन अगर ये पूछता है कि उनका दांत जो पूरी ज़िंदगी बढ़ता रहता है तो वहाँ पर गिलहरी भी अगर ऑप्शन में दिया होगा तो उसको टिक करिएगा। अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी जो है आपका गिलहरी ही सही होगा, ठीक है? ध्यान रखिएगा, कंफ्यूजन था, मैंने दूर कर दिया है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्या रहा है, कन्नौज शहर इत्र के लिए प्रसिद्ध है। यह शहर भारत के एक राज्य का जिला है जिसका नाम है उत्तर प्रदेश है, जम्मू कश्मीर है, उत्तराखंड है या फिर कर्नाटक है। सभी लोग बताएँगे इस प्रश्न का सही उत्तर क्या होगा। तो देखिए, अगर हम लोग इस प्रश्न के आंसर की बात करते हैं तो इसका आंसर बनेगा क्या आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के अंदर जो है आपका कन्नौज शहर इत्र के लिए प्रसिद्ध है। इत्र के अलावा जो है ये आपका केवड़े के लिए प्रसिद्ध है। सर्वाधिक मात्रा में जो है यहाँ पर केवड़ा भी आपका तैयार किया जाता है। अगर जम्मू कश्मीर की बात करता है तो यहाँ पर एक नृत्य ध्यान रखिएगा जिसका नाम है राउफ, और यहाँ पर मेला जो लगता है वो मेला खीर भवानी लगता है। अगर यहाँ पर पूछता है उत्तराखंड के बारे में तो उत्तराखंड के अंदर बच्चे जो है स्कूल जाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पर पथरीले रास्तों से होकर के वो गुजरते हैं, ठीक है, किससे? पथरीले रास्तों से होकर के अपने स्कूल को पहुँचते हैं। और उत्तराखंड के अंदर ही आपको क्या याद रखना है कि यहाँ पर उत्तराखंड के अंदर आपके कई सारे मंदिर हैं, जैसे कि आपका केदारनाथ हो गया, बद्रीनाथ हो गया, ये सभी मंदिर आपको उत्तराखंड में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपको एक पटोला पेंटिंग देखने को मिलती है, तो वो भी आपकी यहीं पर देखने को मिलेगी। और पूछता अगर आपसे कर्नाटक के बारे में, तो कर्नाटक के अंदर आपको यक्षगान याद रखना है, जो कि यहाँ का लोक नृत्य और लोकगीत दोनों ही है, तो इसको याद रखना पड़ेगा आप लोगों को। और कर्नाटक में आपके नेशनल पार्क भी स्थित है, जैसे कि आपका अंसी हो गया, बन्नेरघट्टा हो गया, कुद्रेमुख हो गया, तो ये सभी नेशनल पार्क आपको कर्नाटक राज्य के अंदर देखने को मिल जाएँगे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या तेरह देखिए क्या कह रहा है, लाल आंकड़ों की पुस्तक दर्ज करती है। लाल फूलों वाले पौधे, धरती पर उपलब्ध सभी जानवर, धरती पर उपलब्ध सभी पौधे और जानवर। चौथा कह रहा है लुप्त प्राय पौधे और जानवर। अब सभी लोग बताएँगे जो आपकी रेड डाटा जो बुक होती है ये किस चीज़ को दर्ज करती है।
आंसर क्या सही बनेगा यहाँ पर? ये हो जाएगा आपका चौथा वाला, यानी कि लुप्त प्राय पौधे और जानवर को जो है ये दर्ज करती है कि पृथ्वी पर आपके जो है कौन से मात्रा में पौधे कितने हद तक कम हो चुके हैं, ये उन्हीं का रिकॉर्ड रखती है बुक। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या चौदह देखिए क्या कह रहा है, मैदानी क्षेत्र में लोग स्कूल जाने के लिए किस साधन का प्रयोग करते हैं? जुगाड़ का, बैलगाड़ी का, वल्लम का या फिर साइकिल का? आंसर करके बताएंगे सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। और एक बार सेशन को भी शेयर कर दीजिए जिन लोगों ने अभी तक शेयर नहीं किया है। तो देखिए यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, मैदानी क्षेत्रों की बात कर रहा है। तो मैदानी क्षेत्रों में बच्चे स्कूल जाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो ये प्रयोग करते हैं बैलगाड़ी का। किसका? बैलगाड़ी का। वल्लम का प्रयोग कहाँ किया जाता है? तो वल्लम का प्रयोग जो है केरल में किया जाता है। वल्लम के अलावा यहाँ पर जो है आपकी फेरी नाव होती है, इसका भी प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। साइकिल भी जो है आपकी कुछ हद तक मैदानी इलाकों में कार्य करती है। अगर जुगाड़ के बारे में पूछता है तो जुगाड़ कहाँ का है? तो ये है आपका गुजरात का। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है कि अंडमान के द्वीपों में सुनामी किस वर्ष में आई थी? 2002 में, 2003 में, 2004 में या फिर 2005 में? इस प्रश्न का उत्तर आप सभी को कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना है कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या बनेगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 16 देखिए क्या कह रहा है, पक्षियों का वह समूह जिसका प्रत्येक सदस्य वस्तुओं को हमारी तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक स्पष्ट देख सकता है, वह कौन है? विकल्प में क्या दिया गया है? पहले में बाज, चील, गिद्ध, दूसरा कह रहा है कौवा, चील, बुलबुल, तीसरा कह रहा है गौरैया, शेर, तोता, डी कह रहा है इनमें से सभी सही हैं। अब बताएंगे सभी लोग इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा। एक तरफ से सभी लोगों का कमेंट आना चाहिए इस प्रश्न के लिए। बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल भी दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं होगी, जल्दी से कर दीजिए। और जो है काफ़ी इजी भी प्रश्न भी आपके जो है पेपर के अंदर पूछे जा रहे हैं, तो घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, बस आपको अपना दिमाग लगाना है। आंसर क्या बनेगा यहाँ पर? पहला वाला विकल्प जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी मुद्रा अबू धाबी में प्रचलित है? डॉलर है, दिरहम है, रुपया है या फिर टका है? बताएंगे आंसर करके इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा। तो यहाँ पर देखिए जो आपकी अबू धाबी मुद्रा है ये कहाँ पर प्रचलित है?
तो ये प्रचलित है अबू धाबी की मुद्रा दिरहम। अबू धाबी के अंदर कौन सी मुद्रा प्रचलित है? ये है दिरहम। डॉलर आप सभी लोगों को पता है, कई देशों में यूज़ होती है। रुपया अपने नेपाल में भी यूज़ होता है और अपने यहाँ इंडिया में भी यूज़ होता है। टका बांग्लादेश में यूज़ होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या अट्ठारह देखिए क्या कह रहा है। निम्नलिखित में से किस पक्षी की प्रजाति एक झटके के साथ अपनी गर्दन को आगे पीछे करती है? तोता है, मैना है, कौवा है या फिर फाख्ता है? सभी लोग आंसर करके बताएंगे। प्लस यहाँ पर जो आपको विकल्प पता है तो उनके बारे में भी एक्सप्लेन करके बताना है। जल्दी से बताइए। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या बनेगा? ये बन जाएगा आपका बी वाला विकल्प, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, कौन सा? बी वाला। पूछता है कौवा के बारे में, तो कौवा क्या करता है? ये पेड़ की ऊंची डाल पर वहां पर घोंसला बना करके अपने अंडों को देता है, जो कि मादा कौवा देती है। ध्यान रखिएगा, आप लोग हंसी बहुत जल्दी उड़ा देते हैं। अगर पूछता है फाख्ता के बारे में, तो फाख्ता पक्षी क्या करता है? तो ये करता है कैक्टस पौधे के बीच में अपना घोंसला बना करके वहां पर अपने अंडों को देती है मादा कैक्टस, मादा फाख्ता। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या उन्नीस, वर्ली जनजाति वर्ली कला के लिए सुप्रसिद्ध है जो कि बनती है, यानी कि जो आपकी वर्ली कला है यह किससे बनाई जाती है? गाय के गोबर और मिट्टी से, घास और पत्थरों से, मिट्टी और पत्थरों से या फिर बांस और पत्थरों से। सभी लोग बताएंगे कि जो आपकी वर्ली कला है यह किससे बनती है, और आपको ये भी बताना है कि जो आपकी वर्ली कला है यह किस राज्य की प्रसिद्ध पेंटिंग है। तो यहाँ पर देखिए, अगर वर्ली कला की बात करता है तो ये आपकी गाय के गोबर और मिट्टी के द्वारा बनाई जाती है। किसके द्वारा? गाय के गोबर और मिट्टी के द्वारा बनाई जाती है। अगर आपसे ये पूछता है कि वर्ली पेंटिंग कहाँ की प्रसिद्ध है, तो ये प्रसिद्ध है आपकी महाराष्ट्र की। कहाँ की? महाराष्ट्र की। जैसा कि आप लोगों ने आगे भी प्रश्न देखा कि महाराष्ट्र के अंदर आपका कौन सा फेस्टिवल मनाया जाता है, तो इसका नाम है गुड़ी पड़वा फेस्टिवल। क्या नाम है? गुड़ी पड़वा फेस्टिवल। नेक्स्ट यहाँ पर जो है रासलीला भी मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? रासलीला। और यही महाराष्ट्र में आपकी जो पहनावा में अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पर जो आपकी पैठणी साड़ी है, क्या चीज़? पैठणी साड़ी, यह भी आपकी यहीं पर पहनी जाती है। तो ये तीन चीज़ें याद रखिएगा जो कि आपका सीटेट के अंदर भी पूछा गया था। तो लगभग वही पैटर्न आपका KVS के अंदर भी फॉलो हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, क्वाशियोरकर नामक बीमारी किसकी कमी से होती है? प्रोटीन, विटामिन, वसा या फिर आयरन। सभी लोग आंसर करेंगे इस प्रश्न के लिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है।
तो इसका आंसर क्या बनेगा? ये बन जाएगा आपका प्रोटीन। क्वाशियोरकर के अलावा आपकी एक और बीमारी है जिसका नाम क्या है? मरास्मस। क्या नाम है इसका? मरास्मस जो है यह भी आपका प्रोटीन की कमी से होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 21 देखिए क्या कह रहा है। निम्न में से पक्षियों की प्रजातियों की पहचान करें जिनमें नर अपनी मादा के लिए घोंसला बनाता है। ये प्रश्न जो है आपका 21 तारीख को पेपर में पूछा गया था। अब बता दीजिए, विकल्प दिए गए हैं टेलर बर्ड, बसंत गौरी, बीवर बर्ड या फिर आपका बारबेट। तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर? सी वाला विकल्प आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी कि वीवर पक्षी जो है यह नर जो होता है इसका अपनी मादा जो होती है उसके लिए घोंसला बनाता है और वो मादा क्या करती है, सभी घोंसलों को देखती है, फिर जो उसे सबसे अच्छा लगता है वो उसके अंदर अपने अंडों को देती है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 22 देखिए क्या कह रहा है। गुजरात का भुज शहर किस प्राकृतिक आपदा के कारण ध्वस्त हुआ था? चक्रवात, बाढ़, भूकंप या फिर सूखा? आंसर करेंगे सभी लोग, बताएँगे कि जो गुजरात का भुज शहर था यह किस प्राकृतिक आपदा के कारण ध्वस्त हो गया था, यानी कि नष्ट हो चुका था। तो ये नष्ट हुआ था भूकंप के कारण। यहाँ पर भूकंप आया था जिस वजह से ये भुज शहर यहाँ पर नष्ट हो चुका था। अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। कह रहा है कि प्रश्न संख्या 23, पक्षी अपनी गर्दन बहुत अधिक हिलाते हैं, इसका कारण क्या है? पक्षियों की आंखें छोटी होती हैं इसलिए, या फिर उनके कान पंखों से ढके होते हैं इस वजह से। सी कह रहा है कि पक्षी उड़ सकते हैं इसलिए, या फिर पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती है इस वजह से। तो सभी लोग बताएंगे कि जो पक्षी होते हैं ये अपनी गर्दन बहुत अधिक क्यों हिलाते हैं। तो यहाँ पर देखिए पक्षियों की आंखें छोटी होती हैं तो इसका कोई मतलब नहीं है, गर्दन के बारे में पूछा गया था। अगला कह रहा है उनके कान पंखों से ढके होते हैं तो यहाँ पर कान का भी कोई लेना देना नहीं है। पक्षी उड़ सकते हैं इससे भी मतलब नहीं है। बचा क्या हमारा डी वाला विकल्प, यानी कि पक्षियों की आंखों की पुतली घूम नहीं सकती है इसलिए वे क्या करते हैं, अपनी गर्दन को हिलाते हैं ताकि चीज़ों को देख सकें। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 24 देखिए क्या कह रहा है, मूंगा क्या है? एक प्रकार का रेशम है, व्यंजन है, जंगल है या फिर रुई है। बताएंगे सभी लोग इसका आंसर क्या बनेगा कि आपका जो मूंगा होता है ये क्या है।
घर में रहने वालों को ही नहीं पता है कि क्या है।
तो आंसर क्या बनेगा यहाँ पर? ये बन जाएगा रेशम। क्या बनेगा? रेशम। मूँगा जो है वो आपका एक प्रकार का रेशम होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ़। प्रश्न संख्या 25 देखिए क्या कह रहा है, बिहू क्यों मनाया जाता है? विकल्प दिया भारी बारिश के कारण, सूखा पड़ने के कारण या फिर चावल की फ़सल कटने के कारण। चौथा कह रहा है उपरोक्त सभी। और सभी लोग भावना में आके मत बहिएगा कि यहाँ पर जो है आपका सरकारी ऑप्शन दिया गया था उसी को टिक कर देते हैं। तो इस चीज़ को बहुत ध्यान रखिएगा क्योंकि आप लोग ये काम बहुत ज़्यादा करते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर हम लोग बात करते हैं बिहू फेस्टिवल की, तो ये मनाया कहाँ जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका असम राज्य के अंदर। कहाँ पर? असम राज्य के अंदर। और इसी असम के अंदर आपका एक शास्त्रीय नृत्य मनाया जाता है जिसका नाम है सत्रिया। इससे प्रश्न भी पूछा गया था, मैंने आपको आगे भी बताया, ध्यान रखिएगा क्योंकि ये शास्त्रीय नृत्य है। अगर पूछता है कि कितने शास्त्रीय नृत्य हैं तो टोटल आपके आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। अब आंसर की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमारा सी वाला विकल्प बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। असम के अंदर तीन प्रकार का बिहू मनाया जाता है। एक जब आपके चावल की फसल बोई जाती है तब, एक जब चावल की फसल काटी जाती है तब, और एक जब चावल की फसल वही जब घर कट करके घर आ जाती है और उसे पकाया जाता है तब। इसको ध्यान रखिएगा। और इसी असम के अंदर जो है आपका एक प्रकार का घर बनाया जाता है जिसका नाम है भेला घर। क्या नाम है इसका? भेला घर। तो इसको बना करके जो बिहू फेस्टिवल होता है उस टाइम पे इसे जलाया जाता है, फिर यहाँ पर इस बिहू फेस्टिवल को सेलिब्रेट किया जाता है। ध्यान रखिएगा इन चीज़ों को। और असम के अंदर ही आपका बांस से बने घर और बांस से बने पुल यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो ये थे आज के आपके 25 क्वेश्चन जो कि मोस्ट सेलेक्टेड एनसीईआरटी आधारित प्रश्न है। इनको अच्छे से रट लीजिएगा, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि इनसे संभावना रहेगी कि आपके प्रश्न पूछे जाएँगे। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं क्लास पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाली बेल को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जितनी भी क्लासेस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आप सभी लोग मेरे से कनेक्ट रहेंगे। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग यहीं पे वाइंड अप करते हैं। धन्यवाद।